Hello student, this is the new chapter ATOMIC STRUCTURE and video number 1। बेटा इस वीडियो में हम लोग बोहर का एटॉमिक मॉडल एक्सप्लेन करेंगे। वास्तव में इसके पहले हमने आपको पढ़ाया था कि एटॉमिक, एटॉमिक मॉडल पे, ATOMIC STRUCTURE में सबसे पहले थॉमसन ने क्या है, एटम के बारे में बताया था और उसने एटम को वाटरमेलन से कंपेयर किया था। जिस प्रकार से वाटरमेलन के अंदर जो उसकी सीड्स होती हैं, उसके अंदर जो इंसर्टेड होती हैं, उसी तरह से एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन इंसर्टेड है सीड्स की तरह, और जो रिमेनिंग पार्ट है, रेड वाला पार्ट है वाटरमेलन का, वो एज ए पॉजिटिव चार्ज है। ठीक है ना। तो ये थॉमसन का मॉडल था एटम के लिए। ओके, फिर जो है कि लेकिन ये जो थॉमसन का मॉडल था, ये वास्तव में कुछ फेनामेना ऐसे हैं एट-, एटम के केस में, जैसे आपने कहा कि एटॉमिक, सबसे पहली बात कि एटम के केस में जो लाइन स्पेक्ट्रा बनता है, लाइन स्पेक्ट्रम जो बनता है, उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया थॉमसन का मॉडल कि ये जो लाइन स्पेक्ट्रम है वो कैसे बनता है, ये तो मैंने आपको बताया भी था। साथ में वो कुछ चीज़ों को तो एक्सप्लेन कर ले गया कि भाई हमारा एटम जो है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। एटम क्या है? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। जितना इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर है उतना ही पॉजिटिव चार्ज भी है। दोनों का सम करोगे तो एटम पर जो चार्ज होगा वो जीरो होगा। तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तो उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया, बट जो स्पेक्ट्रम था, जो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की स्टडी की गई थी, जो स्पेक्ट्रम उनको साइंटिस्टों को मिल रहा था, उस स्पेक्ट्रम को थॉमसन के मॉडल ने एक्सप्लेन नहीं कर पाया। साथ में रदरफोर्ड ने एक एक्सपेरिमेंट किया था अल्फा स्कैटरिंग। अल्फा स्कैटरिंग के केस में जब रदरफोर्ड ने गोल्ड फॉइल पर या एटम पर अल्फा पार्टिकल की बम्बार्डिंग की थी, तो मोस्ट ऑफ अल्फा पार्टिकल जो है वो एटम को पेनिट्रेट करके उस पार निकल गए थे, और कुछ अल्फा पार्टिकल 180 डिग्री पर क्या है, वापस आ गए थे। तो रदरफोर्ड ने बोला कि इसका यह मतलब हुआ कि भाई एटम में एम्प्टी स्पेस है, जिसको क्या है, अल्फा पार्टिकल आसानी से पेनिट्रेट कर जा रहे हैं। तो थॉमसन का जो मॉडल था वो इस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि जो अल्फा स्कैटरिंग हो रही है, जो अल्फा जो है कि पेनिट्रेट करके आर पार क्यों निकल जा रहे हैं। अगर एटम पूरा का पूरा भरा हुआ है पॉजिटिव चार्ज से और इलेक्ट्रॉन से, तो कैसे इलेक्ट्रॉन जो अल्फा पार्टिकल पेनिट्रेट उसे कर पा रहा है और जैसे ही उसकी बम्बार्डिंग करते हैं तो आर पार निकल जा रहा अल्फा पार्टिकल। तो ये दो चीज़ों में थॉम्सन मॉडल सक्सेस नहीं हुआ। एक तो लाइन स्पेक्ट्रा जो बन रही थी एटम के केस में उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया, और साथ में रदरफोर्ड मॉडल में जो अल्फा स्कैटरिंग का एक्सपेरिमेंट हो रहा था उसको नहीं एक्सप्लेन कर पाया कि एक्सपेरिमेंट ऐसा क्यों शो कर रहा है, तो वो फेल हो गया। बाद में रदरफोर्ड आए, मैंने पूरा का पूरा एक्सप्लेन किया था उसको कि रदरफोर्ड ने क्या है तो डिस्कवरी किसकी की, न्यूक्लियस की। रदरफोर्ड ने कहा कि सेंटर पे क्या है, न्यूक्लियस है, एटम के सेंटर पर न्यूक्लियस है जिस पर कि एटम का पूरा का पूरा चार्ज आपका कॉन्सेंट्रेटेड है और इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना। और तो उन्होंने डिस्कवरी की किसकी, न्यूक्लियस की, और डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच को लेकर के उन्होंने न्यूक्लियस की साइज को कैलकुलेट किया कि क्या उसकी साइज है, क्या उसकी रेडियस होगी। तो ten to power minus fourteen और माइनस फिफ्टीन की ऑर्डर की रेडियस निकल के आई थी, वो मैंने डिस्कस किया आप लोगों से। तो इस तरीके से, लेकिन रदरफोर्ड मॉडल जो है कुछ कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन करने में वो भी क्या है, असमर्थ रहा। जैसे मान लीजिए कि अब किन किन चीज़ों को, न्यूक्लियस को तो उसने एक्सप्लेन कर दिया पूरा का पूरा, डेंसिटी, साइज, चार्ज, पोजीशन सब कुछ निकाल दिया उसने न्यूक्लियस का, तो कंप्लीट एक कंप्लीटली क्या है न्यूक्लियस के बारे में उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन जो है कि एटम की जो स्टेबिलिटी है, इलेक्ट्रॉन अगर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है, अगर ये न्यूक्लियस है, इसके चारों तरफ अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो पता है कि एक्सेलरेट करेगा तो ये एनर्जी को रेडिएट करेगा और न्यूक्लियस में क्या होगा, गिर जाएगा ये। तो इस पूरे के पूरे न्यूक्लियस में गिरने के बाद पूरे पूरे एटम का एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगा। तो इस बात को वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि आखिर इलेक्ट्रॉन कैसे न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है और न्यूक्लियस क्या बोलते हैं कि क्या उस किस तरीके से रिवॉल्व करेगा, और रिवॉल्व करेगा तो एनर्जी रेडिएट करेगा, वो गिर जाएगा। तो ये एक्सप्लेन वो नहीं कर पाए। और साथ साथ में क्या है, जो लाइन स्पेक्ट्रम बन रहा था, जो स्पेक्ट्रम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम है, उसको भी रदरफोर्ड मॉडल एक्सप्लेन नहीं कर पाए, क्योंकि अगर इस तरीके से लगातार इलेक्ट्रॉन एनर्जी निकालता रहेगा और न्यूक्लियस के पास जाता रहेगा तो वो हर टाइप की वेवलेंथ निकालेगा, और ये जो वेवलेंथ निकालेगा और जो स्पेक्ट्रम बनेगा वो बनेगा कॉन्टीन्यूअस। क्या बनेगा? कॉन्टीन्यूअस बनेगा। और जो स्पेक्ट्रम बनता है वो डिस्क्रीट बनता है। एक्सपेरिमेंटली क्या देखा गया, वो डिस्क्रीट बनता है। इसलिए जो है रदरफोर्ड मॉडल में प्रॉब्लम थी, ठीक है ना। तो वो, वो तो बात की बात हो गई। अब जो है हम पढ़ेंगे, अब बोहर ने क्या है, बोहर ने ATOMIC STRUCTURE को एक्सप्लेन करने का जिम्मा उठाया। तो बोहर ने क्या है, अप्रॉक्सीमेटली जो है 1913 में, 1913 में इसने जो है एटम मॉडल के बारे में, एटॉमिक मॉडल के बारे में बताया। और ये मॉडल इसलिए पॉपुलर हुआ कि इसने the first successful explanation of for hydrogen spectrum, जो हाइड्रोजन जो स्पेक्ट्रम है ना, जो लाइन स्पेक्ट्रम है ना हाइड्रोजन एटम के केस में, जो लाइन स्पेक्ट्रम है वो पूरा का पूरा बोर मॉडल ने क्या कर दिया, एक्सप्लेन कर दिया कि स्पेक्ट्रम कैसे बनता है। और साथ साथ में ये भी बता दिया कि इलेक्ट्रॉन अगर रिवॉल्व करेगा न्यूक्लियस के चारों तरफ तो वो एनर्जी रेडिएट नहीं करता है, तो वो एक फिक्स ऑर्बिट में ही क्या करता है, वो रिवॉल्व करता है, ठीक है ना। तो ये इसीलिए क्या है कि इसका मॉडल बड़ा सक्सेस हुआ। तो the first successful explanation for hydrogen atom इस मॉडल से मिला। This model was developed for the hydrogenic atom. ये सिर्फ क्या है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजेनिक एटम के लिए है कि जिस एटम में सिंगल इलेक्ट्रॉन होगा उसी में क्या है, हम बोर का मॉडल लगा सकते हैं। अगर आपने दो इलेक्ट्रॉन तीन इलेक्ट्रॉन वाले एटम को लिया तो वहां पर बोर मॉडल सक्सेस नहीं हो पाएगा, वहां पर एरर्स आने लगते हैं, तो उनके लिए हम दूसरे कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं। तो बो, जो बोहर मॉडल है वो सिर्फ हाइड्रोजेनिक एटम के, मतलब सिंगल इलेक्ट्रॉन, मतलब वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, यानी एक एटम है जिस एटम में न्यूक्लियस होगा और एक इलेक्ट्रॉन होगा, उसके लिए ये मॉडल अप्लीकेबल होगा। जैसे आपने कहा हाइड्रोजन सिंपल, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है। हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हीलियम प्लस लिखने का मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रॉन आपने बाहर निकाल दिया है, तो हीलियम में कितना बचा, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन बचा। वैसे लिथियम में तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक को तीन होते हैं ना, दो को आपने बाहर निकाल दिया, सिर्फ एक बचा, तो एल आई प्लस टू जो एटम होगा उस पर हम हाइड्रोजन क्या बोलते हैं कि बो बोहर का एटॉमिक मॉडल अप्लाई कर, वैसे आपका बेरिलियम है। ऐसे आप देखोगे कि सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम होगा तभी हम बोहर का एटॉमिक मॉडल, बोहर का जो कॉन्सेप्ट है, जो उसका पॉस्टुलेट है, वो हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना बेटा जी। तो अब देखो उन्होंने क्या क्या बोला। This model was explain in three steps called the postulates of Bohr model. तीन ही पॉस्टुलेट मेन था उसका, इसके बाद एक दो तो और भी दिया गया, बट उसके जो तीन पॉस्टुलेट्स हैं वो मेन थे जिस पर पूरे के पूरे ATOMIC STRUCTURE को उसने एक्सप्लेन किया, ठीक है ना। तो पहला था first postulate of Bohr model. क्या बोला उसने, the electron revolve round the nucleus in various stationary orbit. उसने कहा ऑर्बिट क्या होती है, स्टेशनरी होती है, रैंडम ऐसे ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन कहीं भी रिवॉल्व नहीं कर सकता है, वो एक स्टेशनरी ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा, ठीक है ना। तो आप इसको देखो, ये आपका, आप देखो ये जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है इसकी वेलोसिटी v है, है ना बेटा जी। और इस इलेक्ट्रॉन पर देखो दो फोर्सेस काम, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो कौन लगाएगा, न्यूक्लियस अंदर की तरफ लगाएगा, और एक जो है इलेक्ट्रॉन पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लगता है, जिसे बोलते हैं सूडो फोर्स, ठीक है ना। और इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपका बैलेंस रहेगा, तभी ये एक फिक्स ऑर्बिट में क्या करेगा, रिवॉल्व करेगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपका स्यूडो फोर्स होता है, वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होता है। तो इनवर्ड डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है, और आउटवर्ड कौन दिखाई देगा आपको, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन एक फिक्स ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा तो उसके लिए आप क्या बोलोगे, electrostatic force between the electron and nucleus is equal to the centrifugal force on electron. तो क्या होगा, देखो ये आपका इलेक्ट्रॉन है, ये आपका न्यूक्लियस पर चार्ज क्या है, जेड ई है, ठीक है ना। तो जेड ई इस पर चार्ज है, इलेक्ट्रॉन और इनके बीच का डिस्टेंस ये हमने आर ले लिया, मान लो ये आर डिस्टेंस है, ये आर डिस्टेंस है किसके, आर है ना। और अगर ये इलेक्ट्रॉन इस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है तो कहोगे सर कि क्या होगा, के जेड ई न्यूक्लियस पर charge into electronic charge K Q one Q two by R square is equal to centrifugal force क्या होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होता है। तो M V square by R, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी we है, M V square by R, R से आपने कट किया तो आपका क्या आ गया, M V square equal to K Z E square R आ गया, ठीक है ना। हम यहाँ पर एन लिख दिया, मतलब एनथ ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ। ये जो ऑर्बिट लिया है, है ना, कोई ऑर्बिट करोगे ना करोगे, तो आपने कहा कि अगर हम एनथ ऑर्बिट की बात करेंगे तो ये वेलोसिटी आपकी होगी कितनी होगी, वी एन होगा और रेडियस आपकी आर एन होगी। अब एन इक्वल टू वन है तो पहली ऑर्बिट, टू है तो दूसरी ऑर्बिट, थ्री है तो तीसरी ऑर्बिट, ऐसे एन की वैल्यू रखते जाएँगी, आपको अलग अलग ऑर्बिट मिलती जाएगी। तो ये आपका जो इक्वेशन आ गया, पहले पॉस्टुलेट से इक्वेशन आपको मिला। I think मेरी बात समझ पाए। तो ये पहला पॉस्टुलेट था, ये बात बहुत काम करने वाला है, इसलिए आपको याद रखना इसको। अब इनका सेकंड जो पॉस्टुलेट था बड़ा इंपॉर्टेंट ये था कि इलेक्ट्रॉन उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व कर सकता है जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन अगर मान लीजिए रिवॉल्व कर रहा है, इस इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी मान लो वी एन है ना, ये, ये वेलोसिटी ऐसे, ये नहीं, अगर वी एन दिखाए ना, वी एन वेलोसिटी है, तो इसमें जो इसका एंगुलर मोमेंटम होगा, angular momentum of the electron, क्योंकि सर्कुलर ऑर्बिट में चल रहा है, एंगुलर ऑर्बिट जो होगा, एंगुलर मोमेंटम जो होगा इस इलेक्ट्रॉन का, वो N H upon two pi होगा, integral multiple of H upon two pi. H क्या है, प्लैंक कांस्टेंट है, टू पाई आपका ये, ये इसने कांस्टेंट लिया और उसने कहा कि जिस ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा उस ऑर्बिट के नंबर से मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पर, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर अगर है तो यहाँ पर होगा one into H upon two pi. तो पहली ऑर्बिट में, पहली ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का जो एंगुलर मोमेंटम होगा one into H upon two pi होगा। दूसरी ऑर्बिट में कितना होगा, two into H upon two pi होगा। तीसरी में कितना होगा, three into H upon two pi होगा। तो इलेक्ट्रॉन उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व कर सकता है जिसमें उस इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम Integral multiple of h upon two pi के हो और किसी ऑर्बिट में रिवॉल्व वो कर ही नहीं सकता है, तो रैंडम नहीं कर सकता, इसके मतलब ये ऑर्बिट को इन्होंने फिक्स कर दिया, ठीक है ना। तो क्या है, एंगुलर मोमेंटम लिखा है, the electrons can revolve only in those orbit in which the angular momentum of the electron is integral multiple of h upon two pi. तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एम वी आर होता है, mass of electron, velocity of electron, radius of M V R equal to N H upon two pi. N का मतलब क्या है कि कौन सी ऑर्बिट में, एन इक्वल टू वन में है कि टू में है कि थ्री में है, जो और एन की वैल्यू आप लोगे, जिस ऑर्बिट की बात करोगे वहां पर एन की वैल्यू और रख दोगे। अगर मैं कहूं कि पांचवें ऑर्बिट में, फिफ्थ ऑर्बिट में क्या होगा एंगुलर मोमेंटम, तो आप फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे, है ना। इसको हमने क्या किया, ऐसे लिखा है, एल इक्वल टू क्या है, angular momentum equal to M V N, nth orbit की वेलोसिटी लेंगे, एनथ ऑर्बिट की रेडियस लेंगे, M V R is equal to N H upon two pi. ये है angular momentum of electron revolving in an orbit. ठीक है बेटा जी, I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। The stable orbit around the nucleus, इस न्यूक्लियस के अराउंड ऑर्बिट तभी स्टेबल होगी जो दूसरा इक्वेशन और पहला इक्वेशन पूरा फिल फिल फुलफिल हो। Stable orbit around the nucleus is one for which both equation N one and two are satisfied. ठीक है बेटा जी, तो आप इसको देख सकते हो, ये आपका देखो ये इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा अलग अलग ऑर्बिट में, और उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा जिसमें क्या है, इसका एंगुलर मोमेंटम क्या हो, N H upon two pi के ऑर्डर का हो। I think मेरी बात आप समझ गए मैं क्या बोल रहा हूँ। ठीक है बेटा जी, अब मैं अगले कॉन्सेप्ट में आता हूँ कि इसका थर्ड पॉस्टुलेट क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट, देखो कैसे। इसका थर्ड पॉस्टुलेट क्या है, इसने कहा कि जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है ना, ये ऑर्बिट है ना, ये जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है उस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है, टोटल एनर्जी, वो फिक्स रहेगी, कभी बदल बदलेगी नहीं। On energy is always fix. ये जो इसके पास एनर्जी है ना, वन अपॉइंट टू, जो भी इसके पास एनर्जी है, टोटल एनर्जी। और ये सही बात नहीं कि टाइम ऐसा, ऐसा नहीं कि यहाँ पर क्या एनर्जी को रेडिएट करेगा और एनर्जी इलेक्ट्रॉन क्या है आ जाएगा न्यूक्लियस के पास, नहीं, इसकी एनर्जी गिवन ऑर्बिट में फिक्स होती है। तो in a stable orbit electron energy remains constant, change नहीं होती है। और इलेक्ट्रॉन एनर्जी चेंजेस कब, when it makes a transition from one orbit to another orbit. एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जब लेगा वो ट्रांजिशन, तब उसकी एनर्जी चेंज होगी। ऐसे अगर वो ऑर्बिट में है तो वो चेंज नहीं होगी। Transition, during the transition one state to the another state, तब जाकर के एनर्जी उसकी चेंज होती है। ठीक है ना, तो वहां से ये बात निकल के आ गई कि इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा तो एनर्जी को रेडिएट नहीं करेगा, अपनी ऑर्बिट में है तो। रेडिएशन तभी होगा जब एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में क्या करेगा, वो ट्रांजिट करेगा, तभी एनर्जी चेंज होगी।
Such transition are instantaneous, instantaneous transition. ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में गया और वहीं रुक गया, वो ऐसा नहीं होता, फिर वो वापस अपनी क्या है, अपनी इनिशियल पोजीशन में उसको आना, इसलिए बोलते हैं इसको इंस्टेंटेनियस प्रोसेस। इसकी रुकने, वहाँ रुकता वो नहीं है, जैसे जाएगा वैसे क्या है वापस आ जाएगा। And involve the quantized energies. Energy कैसी हो गई तुम्हारी, क्वांटाइज्ड क्यों? क्योंकि वो फिक्स ऑर्बिट में जब ट्रांजिट होगा तभी एनर्जी निकालेगा, वो जो एनर्जी निकालेगा that energy is known as quantized energy. वो फोटॉन के फॉर्म में, in the form of electromagnetic radiation photon, ठीक है ना, वो आपको दिखाई पड़ेगी। मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लेके आपको करता हूँ एक्सप्लेन। देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, मान लो ये एन, एन वन ऑर्बिट है, ये ग्राउंड स्टेट है, लोअर स्टेट है या हायर स्टेट है, एन वन है ये और ये एन टू है। इस ऑर्बिट में मान लो न्यूक्लियस यहाँ कहीं होगा ऐसे, तो ये पहली ऑर्बिट ले लिया आपने, दूसरी ऑर्बिट ले लिया, इसमें इलेक्ट्रॉन मान लो है, इसके पास एनर्जी क्या है, ई वन एनर्जी है। इस ऑर्बिट की एनर्जी तो फिक्स होगी ना, ई वन एनर्जी है। इसमें क्या है, ई टू एनर्जी है। अब इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी इसमें है। अब बताइए बाहर से आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन दिया इस इलेक्ट्रॉन को, इन दोनों के गैप के बराबर, तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, एनर्जी लेगा, और एनर्जी लेकर क्या, क्योंकि आपको पता है कि जब इसे फोटोन गिरेगा तो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और एक्साइट होगा, तो ये एक्साइट होकर कहाँ चला जाएगा, ये अपर लेवल में चला जाएगा, आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड हो गया, क्या हो गया, एक्साइटेड हो गया, जो आपका चला गया अपर लेवल में चला गया। और यहाँ पर ये ten to power minus eight second तक रुकता है, बहुत ही कम टाइम होती है, ये इतना टाइम तक रुकता है, इसलिए बोलते हैं इसको इंस्टेंटेनियस प्रोसेस। ये गया और जैसे जाएगा वैसे ही वापस आएगा, नो टाइम लैग। इंस्टेंटेनियस का मतलब ये कि यहाँ इसको रुकना नहीं है, ten to power minus eight second बिल्कुल न के बराबर टाइम होता है। तो ये क्या करता है फिर, ये, ये फिर ट्रांजिट होगा higher energy to lower energy. और जब ये हायर से लोअर जाएगा तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, हायर एनर्जी है ना यहाँ पर, ज़्यादा एनर्जी, यहाँ पर कम एनर्जी। जब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जंप करेगा तो ये क्या निकालेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकालेगा, वो एच न्यू के बराबर होगा, जो एनर्जी बाहर निकलेगी इन दोनों के गैप के बराबर होगी। ये हायर एनर्जी है, lower, higher minus lower energy H nu के बराबर वो मिलेगी आपको। और वो जो एच न्यू होगा वो किसके बराबर होगा, E two minus E one, higher energy state minus lower energy state हो जाएगा तुम्हारा एच न्यू, और ये क्या हो जाएगा एच सी बाई लैम्डा। ये एनर्जी आपको बाहर निकलती हुई दिखाई पड़ेगी, जिसका स्पेक्ट्रम आपको दिखाई पड़ेगा वेवलेंथ लैम्डा का। यहाँ से लैम्डा भी कैलकुलेट कर सकते हो। I think ये तीनों जो है पोस्टुलेट आपको समझ में आया कि जो एनर्जी निकलती है, रेडिएट होती है, वो डिस्क्रीट होती है। दो एनर्जी लेवल के गैप के बराबर एनर्जी वो निकालेगा। जब हाई एनर्जी से कहाँ जंप करेगा, लोअर में जंप करेगा। I think ये बात आपको समझ में आई। ये तीन पोस्टुलेट आप आराम से पढ़ना। इसके बाद हम अलग-अलग पैरामीटर का कैलकुलेशन करेंगे कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट में है तो ऑर्बिट की रेडियस क्या होगी, इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिट में है उसमें उसकी वेलोसिटी क्या होगी, उसकी काइनेटिक एनर्जी, उसकी टोटल एनर्जी, है ना, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग वन बाई वन करके डिस्कस करेंगे। I think मेरी बात आप समझ पाए बेटा जी। Okay, thank you.